आज के टाइम में इंसान जब भी गाड़ी लेने जाता है तो वो सबसे पहले सोचता है कि उसका बजट कितना है। बहुत सी फैमिलीज़ ऐसी होती है जिनका बजट कम होता है और बहुत सी फैमिलीज़ ऐसी होती है जिनका बजट और भी कम होता है। तो आज मैं आपके लिए छः ऐसी गाड़ियाँ लेकर आया हूँ जो दस लाख रुपए से कम में आपको मिल जाती है और हो सकता है कि इनका जो ऑन रोड प्राइस है वो थोड़ा सा आपको दस लाख से ज़्यादा देखने को मिल जाए। तो यहाँ पर नंबर सिक्स पर आती है सुजुकी बलेनो। बलेनो दोस्तों हर महीने काफ़ी अच्छी सेल्स पकड़कर बिक जाती है, कम से कम दस से बारह हज़ार इस कार की सेलिंग हो जाती है, जिससे आप ये पता लगा सकते हो कि लोग इस कार को बहुत पसंद कर रहे हैं। 6.60 लाख रुपीस एक्स शोरूम से ये कार चालू होती है और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको 9.88 लाख रुपीस एक्स शोरूम का मिल जाता है। इस कार का जो टॉप मॉडल है वो यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर जा सकता है दस लाख रुपए से, लेकिन आप इसका सेकंड टॉप भी ले सकते हो तो वो आपको दस लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। कार में आपको इलेक्ट्रिकल्स भी ज़बरदस्त से मिल जाते हैं, जैसे कि हो जाता है LED projector headlamps, gloss black आपको सामने ग्रिल मिलती है, L E D R L, L E D fog lamp आपको नीचे मिल जाता है, पीछे आपको L E D tail light और बल्ब इंडिकेटर्स आपको इस कार में ऑफर कर दिए जाते हैं। 16 इंचेस के अलॉय व्हील्स आपको इस कार में मिलते हैं और जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो आपको 170 mm का इस कार में मिल जाता है। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको दो इंजन ऑप्शंस मिलते हैं। पहला आपको मिलता है 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 82 bhp की पावर और 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और इस इंजन से आप तकरीबन 23 kmpl तक का माइलेज निकाल सकते हो। माइलेज एक ऐसी चीज़ है जिसको इंसान हर बार सोचता है और ये गाड़ी आपको अच्छा ही माइलेज दे देती है। वहीं दूसरा इंजन आपको मिल जाता है 1.2 लीटर का सीएनजी और इससे आप तकरीबन 26 kmpl तक का माइलेज निकाल सकते हो। 5 स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन और सीवीटी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में आपको ये वाली गाड़ी मिल जाती है। कार के इंटीरियर से बात करें तो आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इस कार में ट्रैवल कर लोगे। हैचबैक के अंदर ये कार आती है। टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको मिलता है जिसमें आपको एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड ऑटो कनेक्टिविटी मिल जाती है, Bluetooth connectivity, USB and aux input ports, steering wheel mounted controls, power windows, auto climate control, keyless entry, push button start, heads up display, 360 degree camera. तो अच्छे अच्छे फीचर्स और जो बेसिक फीचर्स हैं वो भी आपको इस कार में बहुत ही अच्छे मिल जाते हैं। सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर जो बिल्ड क्वालिटी कार की वो थोड़ी सी कमज़ोर है, लेकिन आपको सेफ्टी फीचर्स ठीक ठाक मिल जाते हैं, जैसे कि हो गया dual front airbags, ABS with EBD, brake assist, ISOFIX child seat, rear parking sensors. तो ऐसी सारी चीज़ें आपको सेफ्टी के लिए इस कार में मिल जाती है। तो मैं कहूँ तो अगर आपका बजट कम है और आपको एक कंफर्टेबल और एक अच्छी माइलेज वाली कार चाहिए तो आप सुजुकी बलेनो की तरफ जा सकते हो। नंबर फाइव पर आती है Hyundai Exter. Exter एक फाइव सीटर एसयूवी है जो कि अभी हाल फिलहाल में ही लॉन्च हुई है और ये कार जो है वो लोगों को बहुत पसंद आ रही है। छः लाख रुपए एक्स शोरूम से ये कार चालू होती है और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको ten point one zero lakh rupees ex showroom का मिल जाता है। हाँ, इस कार का जो टॉप मॉडल है वो आपको दस लाख रुपए के ऊपर मिलता है, लेकिन आप इसका एस एक्स ए एम टी वाला वर्जन ले सकते हो जो कि आपको nine point eight six lakh rupees on road का मिल जाता है और इसमें आपको सारे ही फीचर्स मिल जाते हैं जो कि काम के होते हैं। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार और कार में जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से वर्क करते हैं। विजिबिलिटी को लेकर कोई भी कंप्लेन आपको नहीं आएगी। नाइट विजिबिलिटी आपको ये बहुत ही तगड़ी ऑफर कर देते हैं। कार में आपको 15 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, लेकिन अगर आप एस एक्स ए एम टी वाला मॉडल लेते हो तो उसमें आपको आर फिफ्टीन इंचेस के स्टील व्हील्स देखने को मिलते हैं। कार में आपको 185 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, तो आप ख़राब से भी ख़राब रास्ता से इस कार को आराम से निकाल सकते हो। अगर बात कर लेते हैं कार के इंजन की, तो कार में आपको दो इंजन ऑप्शंस मिल जाते हैं। पहला आपको मिलता है 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 83 bhp की पावर और 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। वहीं दूसरा इंजन आपको मिलता है 1.2 लीटर का सीएनजी। नॉर्मल पेट्रोल वाले इंजन से आप तकरीबन 18 के एम पी एल तक का माइलेज निकाल सकते हो और सीएनजी वाले से आप तकरीबन 20 से 21 तक का माइलेज निकाल सकते हो। 5 स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में आपको ये वाली गाड़ी मिल जाती है। कार के इंटीरियर से बात करें तो कार का इंटीरियर बहुत ही स्पेशियस और कंफर्टेबल है। वेन्यू से थोड़ी बहुत छोटी ही ये कार है, तो आप बिल्कुल घबराओ मत, इसमें आपको बढ़िया स्पेस मिल जाती है। तो आप पांच लोग आराम से इस कार में ट्रैवल कर लोगे। Digital instrument console, steering wheel mounted controls, 8 inch infotainment system with Apple CarPlay, Android Auto, auto AC, sunroof भी आपको यहाँ पर इस कार में मिल जाता है। और अगर आप एस एक्स ए एम टी लेते हो तो उसमें भी आपको सनरूफ मिल जाता है। रियर एसी वेंट्स और डैश कैम आपको इसके टॉप मॉडल में मिल जाता है। तो देखा जाए तो बहुत ही बढ़िया फीचर्स आपको इस कार में मिल जाते हैं और जो कार के सेफ्टी फीचर्स हैं वो भी यहाँ पर आपको ज़बरदस्त मिल जाते हैं। तो मैं कहूँ तो अगर आपका बजट कम है और आपको कम बजट में एक अच्छी कार चाहिए जिसमें आपको बढ़िया फीचर मिल जाए और एक अच्छी खासी बिल्ड क्वालिटी मिल जाए, तो आप Hyundai Exter की तरफ जा सकते हैं। नंबर 4 पर आती है रेनॉल्ट काइगर। काइगर पता नहीं क्यों अपने आप में ही बहुत अंडररेटेड है, लोग इस कार को पसंद नहीं करते हैं, जबकि ये कार कम प्राइस में बहुत ही अच्छे फीचर्स ऑफर कर देती है। 6.50 लाख रुपीस एक्स शोरूम से ये कार चालू होती है और इसका जो टॉप मॉडल है वो यहाँ पर आपको 10 लाख रुपए से ऊपर मिलता है। लेकिन आप इस कार का आर एक्स जेड डी टी वाला मॉडल ले सकते हो जो कि आपको 10 लाख रुपए का ऑन रोड मिल जाता है। अभी फेस्टिव सीजन्स भी आ रहे हैं और फेस्टिव सीजन में रेनॉल्ट कंपनी अच्छा खासा डिस्काउंट देती है, तो आप हो सकता है कि और कम में आपको ये वाला वेरिएंट मिल जाए। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। कार में आपको बहुत ही ज़बरदस्त इलेक्ट्रिकल्स भी मिल जाते हैं, जैसे कि हो गया एलईडी हेडलैम्प्स, प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स भी आपको मिलते हैं अलग वाले वेरिएंट में, LED DRLs, LED tail light, bulb indicators. Car में आपको 205 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। अगर बात करें इंजन की तो कार में आपको दो इंजन ऑप्शंस मिलते हैं। पहला आपको मिलता है 1 लीटर का टर्बो पेट्रोल और दूसरा आपको मिल जाता है 1 लीटर का naturally aspirated petrol engine. 5 speed के मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में आपको वाली गाड़ी मिलती है और सीवीटी ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन आपको इस कार में मिल जाता है। वहीं अगर बात करें कार के इंटीरियर से तो कार का इंटीरियर बहुत ही स्पेशियस और कंफर्टेबल है, तो आप 5 लोग आराम से इस कार में ट्रैवल कर लोगे। और अगर बात करें और कुछ फीचर्स की तो आपको मिलता है infotainment system with smartphone connectivity, Apple CarPlay और एंड्रॉयड ऑटो की कनेक्टिविटी, Digital driver display, keyless entry, rear AC vents, ऐसे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। सेफ्टी की बात करें तो आपको चार एयरबैग्स मिलते हैं। ग्लोबल एनकेप की तरफ से कार को फोर स्टार की सेफ्टी रेटिंग दी गई है, जो कि बहुत ही अच्छी सेफ्टी रेटिंग है। A B S, E B D, rear parking sensors, rear parking camera और आपको देखा जाए तो ट्रैक्शन कंट्रोल भी इस कार में मिल जाता है। तो सेफ्टी फीचर्स भी आपको इस कार में बहुत ही ज़बरदस्त मिल जाते हैं। एटलीस्ट सुजुकी से तो बहुत ही अच्छे फीचर्स आपको ये वाली गाड़ी ऑफर कर देती है सेफ्टी के मामले में। तो मैं कहूँ तो अगर आपका बजट कम है और आपको एक कम बजट में एक अच्छी सेफ्टी वाली कार चाहिए तो आप रेनॉल्ट काइगर की तरफ जा सकते हो। नंबर थ्री पर आती है वो कार जो हर एक मिडिल क्लास फैमिली की ज़ुबान पर रटी हुई है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं मारुति सुजुकी वैगनार के बारे में। ये जो कार है ये पिछले 15-20 सालों से बहुत अच्छा रिस्पांस दे रही है और आज भी लोगों को ये कार बहुत ज़्यादा पसंद आती है। 5.54 लाख रुपीज़ एक्स शोरूम से ये कार चालू होती है और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको 8.50 लाख रुपीज़ एक्स शोरूम का मिल जाता है और इसका जो टॉप मॉडल है वो भी आपको 10 लाख रुपए के अंदर ही मिल जाता है। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। बॉक्सी शेप में ये कार आती है और बड़ी ही लुक्स ये कार ऑफर करती है और जो कार में इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी यहाँ पर आपको प्राइस के हिसाब से बहुत ही ज़बरदस्त मिल जाते हैं, तो उनकी विजिबिलिटी को लेकर कोई भी कंप्लेंट आपको नहीं आने वाली है। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको दो इंजन ऑप्शंस मिलते हैं। पहला आपको मिलता है 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 83 bhp की पावर और 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और इस इंजन से आप तकरीबन 25 के एम पी एल तक का माइलेज निकाल सकते हो। 5 स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑप्शनल में ए एस जी ट्रांसमिशन में आपकी वाली गाड़ी मिल जाती है। वहीं दूसरा इंजन आपको मिलता है 1 लीटर का सी एन जी और इससे आप तकरीबन 26 से 27 के एम पी एल तक का माइलेज निकाल सकते हो। कार के इंटीरियर से बात करें तो आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। Smart play touch screen system, engine start stop button, steering wheel mounted control, digital instrument console, ऐसे फीचर्स आपको इस कार में मिल जाते हैं। AC, auto AC, rear AC vents. तो प्राइस के हिसाब से फीचर्स आपको इस कार में ठीक ठाक मिल जाते हैं और जो सेफ्टी फीचर्स हैं वो भी यहाँ पर आपको इस कार में ज़बरदस्त ऑफर कर दिए जाते हैं। हालांकि जो बिल्ड क्वालिटी वो उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन ठीक है, अगर आपको कम प्राइस में एक अच्छी माइलेज वाली कार चाहिए और एक कंफर्टेबल कार चाहिए जो आपको लॉन्ग टर्म तक अच्छा रिस्पॉन्स दे दे, तो आप मारुति की वैगनआर की तरफ जा सकते हो। नंबर टू पर आती है टाटा पंच। पंच वो कार है जिसमें आपको 5 स्टार की सेफ्टी रेटिंग मिलती है। तो अगर आपकी फैमिली के लिए आपको सेफ्टी फर्स्ट प्रायोरिटी रखनी है तो आप टाटा पंच की तरफ बिल्कुल आंख बंद करके चले जाना। 6 लाख रुपए एक्स शोरूम से ये कार चालू होती है और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको 9.52 लाख रुपीज़ एक्स शोरूम का मिल जाता है। और इस कार का जो टॉप मॉडल है वो यहाँ पर 10 लाख रुपए से थोड़ा बहुत ही ऊपर जाने वाला है। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है, मस्कुलर और बोल्ड डिज़ाइन यहाँ पर ये कार देती है। अगर कार के इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो यहाँ पर आपको मिलता है फ्रंट में एलईडी हेडलाइट्स और बेस वाले वेरिएंट में आपको हेलोजन हेडलैम्प्स मिलेंगे।
एलईडी डीआरएल, नीचे आपको मिल जाएगा एलईडी फॉग लैंप, पीछे आपको मिलती है एलईडी टेल लाइट और बल्ब इंडिकेटर्स आपको इस कार में ऑफर कर दिए जाते हैं। कार में आपको ब्लैक क्लाइडिंग्स मिलती है, ऊपर आपको रूफ रेल्स मिलती है। पहले कार में सनरूफ नहीं आता था, लेकिन अब आपको इस कार में सनरूफ का भी फीचर मिल जाता है। 16 इंचेस के डुअल टोन एलॉय व्हील्स आपको इस कार में मिलते हैं और 187 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आपको इस कार में मिल जाता है। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको दो इंजन ऑप्शंस मिलते हैं। पहला आपको मिलता है 1.2 लीटर का थ्री सिलेंडर रेवेट्रॉन पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 85 bhp की पावर और 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। फाइव स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आपके वाला वेरिएंट मिल जाता है और इससे आप तकरीबन 18 के एम पी एल तक का माइलेज निकाल सकते हो। वहीं दूसरा इंजन आपको मिलता है 1.2 लीटर का सीएनजी और इससे आप तकरीबन 21 के एम पी एल तक का माइलेज निकाल सकते हो। कार के इंटीरियर से बात करें तो आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर ट्रैवल कर लोगे, स्पेस को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अगर कोई बोलता है ना कि ये कार नैनो जैसी है तो उसको एक चांटा मार देना, क्योंकि इस कार में आपको बहुत ही ज़बरदस्त स्पेस मिल जाती है। सेवन इंच इंफोटेनमेंट सिस्टम, जिसमें आपको एप्पल कारप्ले और एंड्रॉइड ऑटो कनेक्टिविटी मिल जाती है। टी एफ टी इंस्ट्रूमेंट कंसोल जो कि आपको सेवन इंच का यहाँ पर मिल जाता है और एनालॉग भी आपको यहाँ पर मिलता है। Four speakers, push start stop button, auto climate control, height adjustable driver seat, leather steering wheel, auto fold O R V M, cooled glove box, rear arm rest, 366 litre का बूट स्पेस भी आपको यहाँ पर मिलता है। कार के सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो dual airbags, reverse parking camera, auto headlamps, A B S, E B D, rear defogger, ISOFIX child with five star global NCAP rating. तो अगर देखा जाए तो अगर आपका बजट कम है और आपको कम बजट में एक सेफ्टी वाली कार चाहिए जिसमें आपको बढ़िया बिल्ड क्वालिटी मिल जाए तो आप टाटा पंच की तरफ जा सकते हो। बहुत से लोग इस कार को पसंद करते हैं। नंबर वन पर आती है मारुति ऑल्टो के टेन। ये जो कार है ये मैंने उन लोगों के लिए सेलेक्ट किया हूँ जिनका बजट बहुत ही कम है और कम बजट में ये कार एक पैसा वसूल कार है और इसको आप लॉन्ग टर्म तक भी चला सकते हो। 3.99 लाख रुपीस एक्स शोरूम से ये कार चालू होती है और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको 5.94 लाख रुपीस एक्स शोरूम का मिल जाता है और इसका जो टॉप मॉडल ऑन रोड में है वो आपको वी एक्स टी प्लस मिलता है ऑटोमेटिक में, जो कि आपको six lakh forty eight thousand rupees का ऑन रोड मिल जाता है। कार का जो लुक्स है वो डिसेंट सा ही है और डिसेंट लुक्स में ही ये कार देखने में बहुत ही ज़बरदस्त लगती है। और कार में जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी यहाँ पर आपको प्राइस के हिसाब से बहुत ही अच्छे मिल जाते हैं, तो आपको विजिबिलिटी को लेकर कोई भी कंप्लेन नहीं आने वाली है। कार में आपको एक ही इंजन मिलता है जो कि है वन लीटर का पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 65 bhp की पावर और 89 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। फाइव स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आपको ये वाली गाड़ी मिल जाती है। देखा जाए तो कम प्राइस में आपको इस कार में ऑटोमेटिक मिल जाता है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है और इससे आप तकरीबन 27 के एम पी एल तक का माइलेज निकाल सकते हो। कार के इंटीरियर से बात करें तो आपको कीलेस एंट्री कार में मिल जाती है। पांच लोग आप आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। कंफर्ट को लेकर कोई भी प्रॉब्लम आपको इस कार में नहीं आएगी। इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको मिलेगा जिसमें आपको एप्पल कारप्ले और एंड्रॉइड ऑटो कनेक्टिविटी मिल जाएगी।
पावर विंडोज़ आपको इस कार में मिलती है, मैनुअल एसी, दो चार्जिंग पोर्ट्स भी आपको मिल जाएंगे, cup holders, AC vents, steering control भी आपको यहाँ पर मिलते हैं। तो देखा जाए तो प्राइस के हिसाब से बहुत ही ज़बरदस्त फीचर्स भी आपको ये वाली गाड़ी ऑफर कर देती है और जो सेफ्टी फीचर्स हैं वो भी यहाँ पर आपको ठीक ठाक मिल जाते हैं। तो मैं कहूँ तो अगर आपका बजट कम है और आपको एक कम प्राइस में एक अच्छी माइलेज वाली कार चाहिए जिसको आप अपने ऑफिस वर्क में यूज़ कर सको, तो आप आंख बंद करके ऑल्टो के टेन की तरफ जा सकते हो। बाकी दोस्तों आप कमेंट करके बताओ कि इन छः कार्स में से आपको कौन सी गाड़ी खुद के लिए या फिर अपनी फैमिली के लिए पसंद आ रही है। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.